हेलो एवरीवन, नमस्कार। आज की chart of the week video में हम बात करेंगे जो थ्री स्टॉक्स, इसमें आपको मेनली सीखने को क्या मिलेगा, वॉल्यूम एनालिसिस बिफोर ब्रेकआउट, कि ब्रेकआउट से पहले या अपसाइड मोमेंटम आने से पहले आप वॉल्यूम के एनालिसिस से ये पता लगा सकते हो कि पर्टिकुलर किसी स्टॉक्स में मोमेंटम आने वाला है या फिर नहीं आने वाला है। तो देखिए, मेरी हर वीडियो में आपको कुछ ना कुछ नया सीखने को मिलता है। तो मैं पहले ही आपको क्लियर कर रहा हूँ डिस्क्लेमर कि मेरी कोई डायरेक्ट टिप्स या कोई डायरेक्ट आपको रिकमेंडेशन बाय सेल की नहीं रहती है। मेरा पर्पज एक ही रहता है कि आपको हर वीडियो में कुछ ना कुछ नया सीखने को मिल जाए। तो आज की वीडियो भी ऐसे ही एक नई लर्निंग के साथ, जिसमें आपको प्रॉपर वॉल्यूम एनालिसिस सीखने को मिल जाएगा। तो हम पहले बात कर लेते हैं एक बार निफ्टी और बैंक निफ्टी के चार्ट पर। तो देखिए, अभी जैसे एक न्यूज रनिंग में है हिंडनबर्ग की, तो जो भी न्यूज है मैं उसको ज़्यादा डिटेल में डिस्कस नहीं करूंगा। एक बात ही कहना चाहता हूं कि अगर आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हैं, पोजिशनल इन्वेस्टर हैं, तो ये मार्केट में छोटे-मोटे डिप्स आते रहते हैं या ये टेम्परेरी न्यूज़ वगैरह चलती रहती है। लेकिन अगर आपने अच्छे स्टॉक्स को बाय करा हुआ है, होल्ड करा हुआ है, तो आप अपने स्टॉक्स को देखिए, स्टॉक्स का चार्ट देखिए, उसके फंडामेंटल देखिए कि जब तक उसमें ट्रेंड चेंज नहीं होता है तब तक उसमें बने रहिए। अगर आप ट्रेंड चलता जा रहा है तो उसको बने रहिए। ऐसी कोई भी न्यूज़ पे एकदम रिएक्ट ना करके अपना पोर्टफोलियो सारा सेल मत करें। तो जो स्विंग ट्रेडर होते हैं उनके लिए रहता है कि स्टॉप लॉस टारगेट के साथ ट्रेड करना, लेकिन अगर आप लॉन्ग टर्म ट्रेडर इन्वेस्टर हैं तो आपके लिए कोई टेंशन की बात नहीं रहती है। जबकि जब कभी भी मार्केट में कोई डिप आता है या ऐसी कोई करेक्शन आती है तो वो आपको एक तरह का मौका मिलता है फिर से नए स्टॉक और अच्छे स्टॉक्स को ऐड करने का। और अगर कोई आपको लगता है कि आपका स्टॉक कोई ट्रेंड रिवर्सल मीन्स अप ट्रेंड से डाउन ट्रेंड में स्टार्ट हो गया, तब फिर आप एग्जिट कीजिए और नए स्टॉक्स में एंटर कीजिए जो अच्छे डिस्काउंट पे और अच्छे लेवल पे आपको मिल रहा है। तो ये था एक छोटी सी मेरी तरफ से एडवाइस आपको, क्योंकि हमने पहले भी देखा है कई बार, जैसे यहाँ पे देखिए निफ्टी की बात करें, ये कैंडल की बात करें, ये रिजल्ट के टाइम पे इतना बड़ा नीचे गया, विक बना, फिर वापस देखिए ऊपर आ गया। तो ऐसा नहीं कि ये यहाँ पर देखिए ये टू वीक्स यहाँ पर भी एक करेक्शन रहा था, पहले भी यहाँ पे कुछ वीक करेक्शन रहा, फिर न्यू हाई बना। तो मार्केट में हमेशा क्या होता है कि जब एक दो वीक्स कुछ करेक्शन आती है, थोड़ा सा फॉल आता है, तो सब तरफ ये हो जाता है कि अब सेल कर दो अपना पोर्टफोलियो। ऐसी गलती ना करें, आप मार्केट को देखकर अपना पोर्टफोलियो सेल ना करें। कई बार ये भी हो सकता है कि जो स्टॉक आपने मान लीजिए बाय कर रखा उसमें कोई शायद कोई पॉजिटिव न्यूज चल रही हो और मार्केट के अगेंस्ट उसमें अपसाइड मोमेंटम चलता जा रहा हो, तो इसलिए अपने पर्टिकुलर स्टॉक्स पर फोकस करें।
तो निफ्टी की कैंडल जो बात कर रहे थे हम, तो निफ्टी की कैंडल का देखिए ये स्टॉक, ये सॉरी ये कैंडल के बाद भी देखिए कैसा अच्छा मोमेंटम आया। तो ये हमने डिस्कस किया था कि अगर वीकली क्लोजिंग 24,000 के नीचे अगर जाती है तब ये और इसमें करेक्शन आ सकती है, लेकिन वीकली क्लोजिंग इसके नीचे नहीं आई, तो ये एक मेजर इंपॉर्टेंट आर पार ये लेवल है। तो यहाँ से एक तरह का आप देख सकते हो ये हैमर कैंडल बन चुकी है। तो हो सकता है कि मंडे को अगर मान लीजिए कोई डिप आता है तो वहां से मार्केट फिर से रिकवर हो सकती है। तो जब तक ये 24 के ऊपर हम वीकली क्लोज पे हैं then कोई टेंशन वाली बात नहीं है, then okay है। वहीं पे अगर बात करें हम बैंक निफ्टी के चार्ट की, तो बैंक निफ्टी के चार्ट में भी देखोगे तो एग्जैक्टली ये यहाँ पर जो इसने ये ब्रेकआउट लेवल था उसे रीटेस्ट करने आ चुका है। तो उसका जस्ट थोड़ा सा इसने टच किया नीचे ये कैंडल, तो ये अभी इसका जो इम्पोर्टेंट सपोर्ट का लेवल रहेगा, ये आप देख रहे हो एक छोटी सी कैंडल है बैंक निफ्टी की, ये जो लो है 49,530 का, तो ये 49,500 के जब तक इसके ऊपर है तब तक इसमें ये एक सिर्फ करेक्शन है, ट्रेंड चेंज नहीं है। इसके नीचे वीकली क्लोज देता है 49,500, तब ये ट्रेंड फिर चेंज हो सकता है, फिर हम दोबारा फिर एक और इसमें बड़ी करेक्शन आ सकती है 46 तक। तो ये लेवल अभी इंपॉर्टेंट रहेगा 49,500, इसको आप नोट करके चलिए। तो बैंक निफ्टी में भी सेम अगर कोई डिप मिलता है, अगर ये 49,500 होल्ड कर लेता है तब इसमें आप नीचे से डिप में बाई कर सकते हो। मैंने आपको टेलीग्राम पर इसका 15 मिनट का टाइम फ्रेम चार्ट भी ये सेंड किया था, जो बैंक निफ्टी में ये इस चार्ट को आप रीड कर सकते हो। तो ये अभी नेक्स्ट वीक इसमें इंपॉर्टेंट रहेगा कि क्लोजिंग कहाँ रहती है, वीकली क्लोजिंग। तो ये था एक निफ्टी और बैंक निफ्टी पर अपडेट। अब बात कर लेते हैं हमारे chart of the week stock की। तो आज का जो हमारा first chart of the week stock है उसका नाम है एडलवाइस फाइनेंस सर्विस लिमिटेड। ये यहाँ पे मैंने नाम इसका टाइप किया हुआ है। एक बार मैं इसका चार्ट, जस्ट इसका चार्ट रीड करने से पहले एक हम एक और चार्ट देखते हैं जो हमने बहुत टाइम पहले आपके साथ शेयर किया था। वह स्टॉक का नाम है ये इंजीनियरिंग इंडिया, सॉरी नाम, तो ये है इसका सिंबल नेम इंजीनियरिंग इंडिया। ये जस्ट मैं लर्निंग के लिए इसलिए, क्योंकि इसमें भी कुछ ना सिमिलर, पहले इसका आप चार्ट रीड करिए। यहाँ पे क्या हो रहा है, जब ये देखिए ये नीचे ये इसने जैसे 90 हाइट बनाया, ये प्राइस आ गया था 70 तक। और अगर आपको याद हो तो मैंने आपको ये अपने पब्लिक टेलीग्राम चैनल पर, ट्विटर पर, सब जगह ये स्टॉक 75 के लेवल पे वहाँ पे मेंशन किया था, रिकमेंड किया था, टारगेट भी मेंशन किया था, स्टॉप लॉस था बिल्कुल 70 का। क्यों? क्योंकि इसमें देखिए यहाँ पर ये बार बार एक ट्रेंड लाइन का सपोर्ट ले रहा था, और ये लग से भी सपोर्ट यहाँ पे ले रहा था। और जब इसमें देखिए ये प्राइस करेक्शन गया नीचे, तो आप यहाँ पे देख रहे हो कि वॉल्यूम धीरे धीरे नीचे हो गया। ये वॉल्यूम जो है एनालिसिस में आपको आज एवरी चार्ट में एक्सप्लेन करूंगा, तो ध्यान से देखिए। ये यहाँ पे आप देखिए, जब ये प्राइस यहाँ पर था तो ये क्या था, बिल्कुल वॉल्यूम इसमें लो हो गए थे, एक साइडवेज वॉल्यूम थे। तो जब साइडवेज वॉल्यूम हो जाते हैं करेक्शन के बाद, तब आप एक्सपेक्टेड करके चल सकते हो कि अब जो वॉल्यूम इसमें आएगा या इसमें जो मोमेंटम स्टार्ट होगा वो अपसाइड और ब्रेकआउट देके जा सकता है। तो जैसे ये देखिए इसमें मोमेंटम स्टार्ट हो गया था और उसके बाद ये ब्रेकआउट यहाँ पर भी आया था, ये फिर हमने chart of the week में भी कवर किया था और उसके बाद कितना बड़ा मूव आया, फिर ये दोबारा भी हमने chart of the week में कवर करा था जब ये कैंडल यहाँ पे बन गई थी ग्रीन 127 पर, और उसके बाद आज की डेट में ये देखिए। तो ये स्टॉक अगर आप पुराने फॉलोअर हो तो इंजीनियरिंग इंडिया, ये तो आपको याद ही होगा। तो यहाँ पर आपको क्या देखने को मिल रहा है कि वॉल्यूम मेन इंपॉर्टेंट क्या है कि वॉल्यूम इसमें बिल्कुल लो हो जाते हैं जब ये प्राइस नीचे आ जाता है सपोर्ट लेवल पर। खास तौर पर सपोर्ट लेवल पर आपने वॉल्यूम का एनालिसिस देखना है कि वहां पर वॉल्यूम कैसे है। अगर वॉल्यूम बिल्कुल साइडवेज है, ज्यादा वॉल्यूम नहीं है, तो वहां पे उस स्टॉक पर अपने वॉच लिस्ट में ऐड करो, फोकस करो कि जैसे उसमें मोमेंटम स्टार्ट होगा, कोई ट्रेंड रिवर्सल ब्रेकआउट थोड़ा सा भी आपको दिखाई देता है तो वहां पर उसमें एंट्री का प्लान कर सकते हो। तो ठीक ऐसे ही हम बात कर लेते हैं। पहले हमारा जो आज का फर्स्ट स्टॉक है एडलवाइस लिमिटेड, तो ये हमारा first chart of the week है। तो पहले मैंने आपके साथ शेयर किया वो जस्ट लर्निंग के लिए। तो इसमें आप पहले आप इसका मंथली चार्ट भी देख सकते हो। ये देखिए मंथली चार्ट ओवरऑल, जब भी आप किसी स्टॉक का एनालिसिस कीजिए मंथली चार्ट जरूर देखिए कि इसमें देखिए 2018 में इसमें 200 का लेवल का हाई बना था, उसके बाद प्राइस आता था नीचे, ये 30 तक भी आ गया था नीचे 19, और अभी इसने 30 के पास कई बार सपोर्ट लिया। अभी आप इसका मंथली चार्ट देख रहे हो तो यहाँ पर आप देखोगे तो ये बार बार अभी 60 के पास सपोर्ट ले रहा है, इसके नीचे नहीं जा पा रहा। और इसमें ये ये जो ब्रेकआउट आ गया था, ये क्यों नहीं नीचे जा रहा है, ये ब्रेकआउट लेवल था 60 का, और अब ये इसी लेवल को ये बार बार यहाँ पे रीटेस्ट कर रहा है। तो अब हम इसका वीकली चार्ट देखिए, तो वीकली चार्ट पे यहाँ पर भी आप देखोगे ये प्राइस यहाँ से करेक्शन हुआ है, इसमें 88 के प्राइस से धीरे धीरे नीचे आता। यहाँ पर देखिए बिल्कुल वॉल्यूम इसके स्लो हो गए, यहाँ पर वॉल्यूम बिल्कुल साइडवेज हो गए। जैसे वॉल्यूम साइडवेज हुए और जैसे इसमें मोमेंटम स्टार्ट हो गया, और जो इसमें आप देख रहे हो जो वॉल्यूम जो अपसाइड मूव आ रहा है वो वॉल्यूम के साथ मूव आ रहा है, और जो करेक्शन आ रहा है इसमें उसमें बिल्कुल वॉल्यूम लो रह रहे हैं। तो इसमें यही हो रहा है कि बड़े प्लेयर इसमें I think इसमें एंट्री करते जा रहे हैं और जो छोटे प्लेयर वो निकल जाते हैं।
तो जैसे इसमें मोमेंटम आया, जैसे इसमें मोमेंटम देखिए ट्रेंड रिवर्सल ब्रेकआउट आ गया था इसमें 72 के पास, तो अगर आप इसको कैच कर रहे होते मार्केट में तो ये 72 के पास भी एंट्री आप कर सकते थे इसमें, जिस दिन भी इसमें ये मोमेंटम देखिए यहाँ पर डेली के कैंडल, तो ये देखिए यहाँ पर मोमेंटम स्टार्ट हो गया था। फ्राइडे को भी इसमें काफी अच्छा मोमेंटम रहा। तो इसमें अभी एंट्री कैसे की जा सकती है? इसमें दो तरह से एंट्री की जा सकती है। एक तो अगर मान लीजिए इसमें फिर से कोई डिप मिलता है, करेक्शन मिलता है, सिक्सटी, सिक्सटी फाइव के आसपास मिल जाता है, तो वहां पे एंट्री कर सकते हो। या फिर यहाँ से ये कंटिन्यू चलता है तो आप इसको 88 या 90 के पास इसको प्लान कर सकते हो, 88 वो या 90 के वो, तो वहां पर भी आप इसको प्लान कर सकते हो। तो दोनों में से जो लेवल पहले आते हैं तो उस लेवल पर आप इसमें एंट्री प्लान कर सकते हो। इसको अपने वॉच लिस्ट में ऐड कीजिए। टारगेट क्या रहेंगे इसमें? टारगेट रहने चाहिए ये 120 का और ये 200 का टारगेट, ये आपके टारगेट रहने चाहिए। तो ये टारगेट एक दो दिन के लिए, वन वीक के लिए नहीं, ये टारगेट आपके 3 6 मंथ 1 ईयर के लिए मैं आपको लेके चल रहा हूँ। बट अगर बात करें इसमें स्टॉप लॉस, स्टॉप लॉस इसमें सिंपल है, अगर 58 के नीचे अगर ये वीकली क्लोज देता है तब आपको इसमें से एक बार के लिए एग्जिट कर देना है। तो ये सिंपल है टारगेट स्टॉप लॉस के साथ। अब है जो दूसरा स्टॉक, दूसरा स्टॉक का नाम है DCW limited. तो ये हमारा chart of the week में सेकंड स्टॉक है, इसको भी ध्यान से समझिए। अभी इसका प्राइस क्या चल रहा है आप देख सकते हो 80 के पास। और मैंने अभी कुछ दिन पहले ही अपने ये पब्लिक टेलीग्राम चैनल पर आपको ये शेयर किया था। यहाँ पर आप देखिए ये चार्ट, जब इसका प्राइस था ये 67 के पास, और ये यहाँ पर इसमें एक डील भी हुई थी 20 लाख शेयर्स की, जो इसमें बाइंग डील थी, तो ये मैंने आपको शेयर किया था। और ये chart of the week में हमने बहुत टाइम पहले भी कवर करा था। और दूसरा आपको बताना चाहूँगा, ये जो हमारा टेलीग्राम चैनल है इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन और कमेंट में पिन किया मिल जाएगा, लिंक पर क्लिक करके ही ज्वाइन करें। हम लाइव मार्केट में भी आपके साथ काफ़ी ये देखिए चार्ट आपके साथ शेयर करते रहते हैं, तो लिंक पर क्लिक करके ही आप ज्वाइन करना। तो इसमें भी अगर हम बात करें वॉल्यूम का एनालिसिस, ये हमने पहले भी एक बार कवर करा था यहाँ पे chart of the week में, लेकिन उसके बाद ये प्राइस नीचे आ गया, साइडवेज हो गया और काफ़ी मेरे पास इसमें कमेंट भी आ रहे थे कि सर क्या करें, तो मैं बार बार एक ही बात कर रहा था कि इसको होल्ड करो, अगर आप इसको होल्ड कर सकते हो थोड़ा सा टाइम देना पड़ेगा। क्यों क्यों होल्ड के लिए मैं इसको बोल रहा था बार बार, क्योंकि यहाँ भी आप वॉल्यूम का एनालिसिस देखोगे, ये जो यहाँ पे वॉल्यूम देख रहे हो आप और ये सपोर्ट लेवल देख रहे हो इसका 50 का, 48 50 का, इस लेवल पर वॉल्यूम बिल्कुल लो हो गए थे। तो जब सपोर्ट लेवल पर वॉल्यूम लो हो जाते हैं, मैं आपको ये रिपीट कर रहा हूँ, तो वहां पर उस स्टॉक को फोकस में रखिए कि जब उसमें मोमेंटम आता है, ट्रेंड रिवर्सल आ जाता है, तो उसमें मोमेंटम आता है। जैसे ही ये ट्रेंड रिवर्सल 62 के ऊपर निकला तो इसमें आप देखोगे ये इसमें ट्रेंड रिवर्सल ब्रेकआउट आ गया, रीटेस्ट भी किया और फिर ये 62 से 80 तक चला गया।
तो ऐसे आप और भी स्टॉक अपने जो आपके मान लीजिए आपके होल्ड में है, कोई स्टॉक साइडवेज हो चुके हैं या मूव नहीं कर रहे हैं, तो उनको अपने देखिए कि वहाँ पे सपोर्ट लेवल क्या, वहाँ पे बार बार स्टॉक सपोर्ट ले रहा है। अगर सपोर्ट लेवल ब्रेक करके नीचे जा रहा है तब आप एग्जिट कीजिए, लेकिन अगर सपोर्ट ले रहा है वो होल्ड कर रहे हैं एक ही रेंज में, उसको होल्ड जरूर करिए, कभी भी उसमें मोमेंटम आ सकता है, वो आपका सारा रिटर्न थ्री फोर वीक में दे देगा। तो इसमें देखिए जब इसमें करेक्शन आ रही है तो प्राइस वॉल्यूम बिल्कुल लो हो रहे हैं, तो बड़े वॉल्यूम, लेकिन जैसे जब इसमें मोमेंटम आ रहा है तो इसमें बार बार वॉल्यूम आ रहे हैं। तो लग रहा है कि अगर आप इसको थोड़ा सा लॉन्ग टाइम देंगे, टाइम देंगे, होल्ड करेंगे तो ये स्टॉक बड़े मूव के लिए तैयारी कर रहा है। और जितना आप इसको नीचे बाय करोगे, करेक्शन में बाय करोगे, उतना आपके लिए रिस्क कम रहेगा और आपको रिवॉर्ड ज़्यादा मिलेगा। तो ट्रेंड रिवर्सल ब्रेकआउट का और सपोर्ट लेवल से बाइंग करने का बेनिफिट क्या रहता है आप सबको पता है कि आपको रिस्क कम रहता है, रिवॉर्ड ज़्यादा मिलता है, बट उसमें कई बार ये भी रहता है कि आपको स्टॉक्स को काफ़ी लॉन्ग टाइम होल्ड करना पड़ जाता है। तो अब बात करें इसमें एंट्री का प्लान। देखिए एंट्री अभी भी इसमें डिप मिल जाता है, मान लीजिए कोई सेवेंटी के पास पहला एंट्री प्लान कीजिए और सिक्सटी के आसपास फिर सेकंड एंट्री प्लान कीजिए। अगर बात करें इसमें टारगेट की, स्टॉप लॉस तो आपको यही रहेगा, अगर ये 58 के 47, 58, 47, 48 के नीचे अगर वीकली क्लोज देता है या ये 200 ईएमए के पास बार बार सपोर्ट ले रहा है, तो अगर जब तक ये लेवल होल्ड कर जाते हैं तब तक आप इसमें बने रहिए। और इसमें अगर हम बात करें नेक्स्ट टारगेट, तो नेक्स्ट टारगेट है 88 और देन है 110 का। तो ये था हमारा सेकंड स्टॉक। अब बात करते हैं आज का थर्ड स्टॉक और लास्ट स्टॉक। लास्ट स्टॉक है एल्केम लैब। ये हमारा chart of the week third stock है। इस स्टॉक में काफी अच्छा ये लाइफ टाइम हाई पर ब्रेकआउट है, बिल्कुल ब्यूटीफुल ब्रेकआउट दिखाई दे रहा है। ऐसे हमने और भी कई स्टॉक डिस्कस करे थे। इसी सेक्टर का एक और स्टॉक मैं आपको बताता हूँ, मैंने आपको ब्रेकआउट वीडियो में बताया था, लुपिन लिमिटेड। ये इसमें कुछ ऐसा ही देखिए, ये बार ये एक मूव आने के बाद चैनल में बन गया था, ये चैनल में ट्रेड कर रहा था। जैसे इसका ब्रेकआउट आया था ये हमने डिस्कस करा था, ये देखिए सेवनटीन हंड्रेड से ट्वेंटी नाइन हंड्रेड तक पहुंच गया। तो इसमें five almost four to five hundred momentum आ चुका है। तो ऐसे ही ये कुछ चार्ट पैटर्न ऐसे दिखाई दे रहा है एल्केम लैब में, और इसमें भी ब्रेकआउट आ गया है। नीचे इसका सपोर्ट लेवल बात करें फोर्टी फाइव हंड्रेड का, और ये जो रेजिस्टेंस था इसका फिफ्टी फाइव हंड्रेड का। तो ये वन थाउजेंड की रेंज थी, इसके बीच में प्राइस रेंज कर रहा था। ब्रेकआउट आने से पहले इसमें देखिए थोड़ा धीरे धीरे अपसाइड मोमेंटम स्टार्ट हो रहा था।
और जैसे इसमें ब्रेकआउट आ गया तो वॉल्यूम काफ़ी अच्छा हो गया। और दूसरा इसमें आप देखोगे तो ये जो रेड कैंडल, जब जब इसमें रेड कैंडल बनी है तो इसमें आप वॉल्यूम देखोगे तो इसमें भी जब रेड कैंडल बन रही थी तो वॉल्यूम आपको बिल्कुल लो हो रहे थे, और जैसे ये ब्रेकआउट आ गया, ब्रेकआउट पे इसमें वॉल्यूम हाई हो गए। तो इस स्टॉक में भी अभी मोमेंटम आ सकता है, दो तीन वीक्स इसमें मोमेंटम रह सकता है। अगर कोई 5500 के पास डिप मिल जाता है मान लीजिए, तो वहां पर भी आप इसमें एंट्री कर सकते हो, यहाँ से 200-300 पॉइंट करंट प्राइस भी, भी कर सकते हो करंट प्राइस पर। फिर अगर आप कोई इंट्राडे या शॉर्ट टर्म में ट्रेड करते हो तो आप स्टॉप लॉस ले सकते हो, लेकिन स्टॉप लॉस इसमें अगर रखना चाहते हैं तो डेली के चार्ट पे देखिए आप, अगर ये रीटेस्ट वैसे डेली के चार्ट पे आप देख रहे हो तो हो चुका है ये 5500 के पास, तो यही आपका स्टॉप लॉस रहना चाहिए 5470 अगर आप इसको बिल्कुल शॉर्ट टर्म के लिए ले रहे हो। लॉन्ग टर्म के लिए तो फिर आपका यही बड़ा डीप स्टॉप लॉस रहेगा 45 का लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर के लिए। तो अगर हम बात करें अभी टारगेट की इसमें, तो टारगेट भी आप इसमें हम देख लेते हैं टारगेट क्या रहना चाहिए। नियरेस्ट टारगेट तो इसका बनता है यहाँ पर 6270 का और देन 7300 का। तो ये इसमें टारगेट स्टॉप लॉस में आपको एक्सप्लेन कर चुका हूँ। तो आई होप आज की वीडियो से आपको कुछ नया सीखने को मिला होगा। तो कमेंट करके जरूर बताना कि आपको कुछ नया सीखने को मिला या नहीं मिला, और आपको सीखने को मिला तो वीडियो को लाइक कर देना और शेयर कर देना, और अगर चैनल पर फर्स्ट टाइम आए तो सब्सक्राइब जरूर कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। वीडियो पूरा देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।